नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ सात यानी सेवन स्टॉक शेयर कर रहा हूं जिनमें आपको फोकस करना है, और ये स्टॉक जो जो डेट बोलूंगा मैं उस दिन बड़ी गिरावट आएगी, तो आप कृपया करके इन स्टॉक से थोड़ा सा सावधान रहें। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी स्टॉक का नाम लेता हूं, एग्जाम्पल कंपनी ए, और डेट बोलता हूं, आज क्या है, आज है आपकी six, seventeen, I think seventeen है, आज सेवनटीन है, ठीक है। मैं डेट बताता हूं आपको एटीन्थ को, एटीन्थ नवंबर, तो आपको सेवनटीन्थ को एक्शन लेना है, क्योंकि एटीन में तो इनमें आनी है एक बड़ी गिरावट। क्यों आनी है आपको मैं बताता हूं। सबसे पहले मैं बताऊं, आपने एक ये तो सुना होगा आईपीओ शेयर्स आते हैं। जब भी कोई आईपीओ आता है तो उसमें कुछ बड़े निवेशक होते हैं जिनका लॉक इन पीरियड होता है, एक साल एक महीने, डिफरेंट डिफरेंट फेसेस होते हैं। तो इन स्टॉक्स में इनका लॉक इन पीरियड खत्म हो रहा है, यानी कि उस पर्सन पे पूरा राइट होगा, वो अपने शेयर्स बेच सकता है, और वो बेचेगा तो स्टॉक गिरेगा। क्या ये श्योर है बेचेंगे? डेफिनेटली, क्योंकि ये बड़े निवेशक निवेश नहीं करते। ये क्या करते हैं, पैसा दे दिया कंपनी को, ठीक है आपके आईपीओ आ रहा है, रिस्पॉन्स आ गया, बहुत अच्छी बात है, लॉक इन हो गया, पैसा फंसाते नहीं है, यहां से निकालेंगे दूसरे किसी कंपनी में लगाएंगे। आपको और हम जैसे लोगों को तो आईपीओ में पैसा लगाया मिले ना मिले, मिलता नहीं है मैक्सिमम टाइम। अब 10 आईपीओ में अगर क्यूआईबी पोर्शन में ये लोग पैसा अपना लॉक इन करेंगे तो 10 में से मैक्सिमम 8 में तो पैसा बनता है, एक दो डूब जाते हैं। तो ये डुबाने वाली कंपनी में रखते नहीं है हमारे आपकी तरह, ये निकालते हैं दूसरी को देते हैं, क्यूआईबी करते हैं तुरंत, ठीक है। तो इसी तरीके के मैं आपके साथ सेवन स्टॉक शेयर कर रहा हूं, तो कृपया करके इन स्टॉक्स पे ध्यान से काम करना। और जैसा कि मैंने बताया, जो डेट दूंगा उससे एक दिन पहले एक्शन लेना है, जो कि जो डेट मैं आपको देने वाला हूं उस दिन इनमें आएगी बड़ी गिरावट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला हफ्ता बहुत अहम होने वाला है इन सात स्टॉक्स के लिए, और अभी तक का इतिहास हिस्ट्री तो ऐसा ही दिखता है कि भाई लॉक इन के बाद गिरावट बड़ी आती है स्टॉक में, आठ परसेंट दस परसेंट, जिसमें जितना ज्यादा स्टेक लॉक इन उतनी बड़ी गिरावट। पहला स्टॉक है जो ऑलरेडी काफी करेक्टेड है, बट अभी कुछ दिनों में फोकस में आता हुआ दिख रहा है क्योंकि ब्रोकरेज हाउस बुलिश हो गए हैं। स्टॉक का नाम है डेल्हीवरी। इस स्टॉक की बात करें तो लगभग लगभग इसका इशू प्राइस 487 का था। अभी अराउंड मैं आपके साथ करंट मार्केट प्राइस भी साथ के साथ शेयर करता रहता हूं ताकि आपको पता चलता रहे। 400 एंड मैंने इशू प्राइस आपको बताया 487 का, उसके सामने ये स्टॉक ऊपर में 700 तक गया, लेकिन अभी 367 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है, 52 वीक लोस पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। ऑलमोस्ट बड़ी गिरावट आई है रिसेंटली, 30-32% गिर गया एक महीने में ही। इस स्टॉक में जो डेट है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर, इस दिन गिरावट आएगी। अब आपके पास एक्शन लेने का कौन सा दिन है? ट्वेंटी नवंबर नहीं, क्योंकि 20 नवंबर को संडे है, 19 को सैटरडे है, यानी कि कल आपके पास एकमात्र फाइनल दिन है जहां आप एक्शन ले सकते हैं। मैं कोई एक्शन आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं आपको डिटेल दे रहा हूं बस। आपके पास है, आप चाहें तो बेच सकते हैं, क्योंकि मंडे को मुझे ऐसा फील होता है बड़ी गिरावट आने वाली है। ठीक है, मंडे को आप दोबारा खरीद सकते हैं अगर आपको पसंद है तो, अदरवाइज आप जैसा आपको ठीक लगे, जो मुझे काम था बताना वो मैं बता रहा हूं। मंडे बड़ी गिरावट हो सकती है। इस स्टॉक में 83% का स्टेक ऐसा होगा जो लॉक इन से बाहर आएगा। मैं आपको बता दूं, कंपनी का जो लॉक इन एंड्स है वो नाइनटीन्थ नवंबर को हो जाएगा, यानी कि सैटरडे को। रिएक्शन आएगा ट्वेंटी फर्स्ट को। होप आप समझ गए होंगे अब। और सारे स्टॉक्स में ही आपको ऐसे देखना है, जो डेट मैं बोलूंगा, जैसे ही ट्वेंटी फर्स्ट बोला मैंने डिलीवरी में, उससे एक दिन पहले, एक दिन पहले कौन सा बन रहा है ना, ट्वेंटी बन रहा है ना नाइनटीन बन रहा है, क्योंकि सैटरडे संडे है तो एटीन्थ बन रहा है। इस दिन आपको एक्शन लेना है। ठीक है, इस स्टॉक की बात करूं तो थोड़ी डिटेल्स भी है मेरे पास इस स्टॉक की। तो लॉक इन में लगभग 83% की जो, आ, कहीं ना कहीं लॉक इन हो रखा है वो बाहर आएगा, जिसमें से सॉफ्ट बैंक के पास, जो अभी रिसेंटली सॉफ्ट बैंक किसमें अपना स्टेक सेल करते हुए देखिए कल पेटीएम में, तो कल पेटीएम ने अपना 4.5% का स्टेक सेल करा जैसे ही लॉक इन खत्म हुआ। इसमें सॉफ्ट बैंक 18.5% स्टेक होल्ड करती है। हो सकता है कुछ बेचने निकल जाए 21 तारीख को या 21 को खबर आ जाए। नेक्सस लगभग 9.1%, CPPIB 6%, tiger global 5.2%, state view capital लगभग 2.69%, टाइम्स इंटरनेट 3.9% एंड फेडेक्स लगभग 2.9%। <clears throat> Next Syrma S J S, S G S sorry, twenty second November को 3% का लॉक इन है केवल, तो इसमें ज्यादा एक्शन मैं नहीं देख रहा हूं, आप चाहे तो होल्ड करें, इसलिए इसकी डिटेल में बात भी नहीं करते हैं। बाकी इसका ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर आपके पास डे है एक्शन लेने का, मुझे लगता है नहीं लेना चाहिए, 3% का लॉक इन है, ज्यादा बड़ा एक्शन नहीं होगा। नेक्स्ट वीनस पाइप्स, इस स्टॉक को आप रडार पे रखें। क्यों रखें? क्योंकि इस स्टॉक का लॉक इन पीरियड ट्वेंटी थर्ड नवंबर को एक्शन होने वाला है और 27% का स्टेक लॉक्ड है इसमें, जो कि आपके लिए एक्शन लेने का कौन सा दिन होगा, ट्वेंटी सेकेंड नवंबर। अगर आपको लगता है कल लॉक इन पीरियड का एक्शन होगा, गिर सकता है स्टॉक, बेच दो। नहीं लगता है बने रहो, मेरा काम है बताने का। 27% का जो लॉक इन है वो बाहर हो जाएगा। नेक्स्ट टार, टारसन प्रोडक्ट्स, इस स्टॉक की लॉक इन डेट है ट्वेंटी फोर्थ नवंबर जब एक्शन होगा। आपको एक्शन लेने की डेट है ट्वेंटी थर्ड नवंबर। ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को 51% स्टेक लॉकआउट हो जाएगा, यानी कि जो लॉक इन है वो हट जाएगा, स्केप हो जाएगा। इसमें बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया 51% का स्टेक होगा लगभग। उसमें कुछ डिटेल्स मैं आपको दूंगा। क्लियर विजन इन्वेस्टमेंट होल्डिंग लगभग 23.42% होल्ड करती है, जिनका लॉक इन खत्म होगा। Promoter Sanjeev Sehgal and Rohan Sehgal can together offload 27.31% stake.
करेंगे नहीं, कर सकते हैं, मर्जी है उनकी, ठीक है। Go Fashion 28 नवंबर, लेकिन इसमें एक्शन लेने का दिन है आपके लिए 25 नवंबर, क्योंकि फिर सैटरडे संडे है। तो 28 नवंबर को बड़ा एक्शन होगा गो फैशन में, जिसे आप, अ, अभी रिसेंटली हमने भी रिकमेंड करा था इस स्टॉक को, काफी, अ, लोअर लेवल पर अराउंड नौ सौ, नौ सौ रुपए पे, अब तो बारह सौ, ग्यारह सौ हो गया शायद। 28 नवंबर की बात करें, इसमें लॉक इन पीरियड, अ, जो लॉक इन है वो 47% है, तो 47% स्टेक फ्री होगा। थोड़ी सी डिटेल्स दूं मैं आपको, तो लगभग सीक्वे, सीक्वे कैपिटल 13.88% होल्ड करते हैं। Promoter group Saraogi family trust can sell 33% stake, 1.7 crore shares, ठीक है। नेक्स्ट रोलेक्स रिंग्स, जिसे आप एथोस के नाम से भी जानते हैं, एथोस वॉचेस के नाम से, 28 नवंबर इसका भी कहीं ना कहीं, अ, एक्शन होता हुआ दिखेगा। 25 नवंबर इसकी भी आपके लिए लास्ट डेट है एक्शन लेने की। 60% का स्टेक है इसमें, तो ये आपके लिए रडार पे रहना चाहिए। मैं आपको बताऊं 60% में से प्रोमिनेंट प्री आईपीओ इन्वेस्टर हैं Abacus growth fund 1.3% stake, Alchemy capital 2.19% stake and Marketech consultancy 1.03, सबके छोटे छोटे हैं। अ, सिद्धार्थ अय्यर जी के 2.11% एंड मुकुल अग्रवाल 3.96% है, तो ये अपना स्टेक बेच सकते हैं। बाकी आपके लिए ई मुद्रा वो 51% का लॉक इन स्टेक है, बट इसके, इसके लिए मेरे पास डिटेल्स नहीं है जो मैं आपको बताऊं। बाकी 21% स्टेक इसमें भी ऑफलोड हो सकता है। तो ये मेरी वीडियो, होप आप लोगों को मैं जानकारी अच्छी दे पाया हूं और आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.